नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें बच्चों को जो है किस पानी से नहलाना चाहिए सर्दियों में, और साथ ही साथ में जानेंगे कि बच्चों को नहलाने के बाद हमें ऐसे दो कौन से काम हैं जिसको करने से आपके बच्चे की जो स्किन है वो हेल्दी भी रहेगी और आपके बच्चे के हेड का जो सॉफ्ट एरिया होता है वो बहुत जल्दी रिकवर होगा, मतलब बहुत जल्दी भरेगा। जो बच्चों का हेड है वह बहुत जल्दी हार्ड होने लगेगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि आपको बच्चों को किस वाटर से नहलाना चाहिए। तो देखिए मदर्स, आप बच्चों को जो है जब भी नहलाने लेकर जाती हैं तो सबसे पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है कि बच्चों को नहलाने के लिए ले जाती हैं उससे पहले बच्चे को आप जो भी कपड़े वेयर कराने वाली हैं वो आप पहले ही निकाल के रख दीजिए। ऐसा नहीं नहला करके आए हैं, बच्चों को लिटा दिया, उसके बाद आप कपड़े ढूंढने में लगे, तो ये चीज़ नहीं करनी है, ठीक है। तो बच्चों के कपड़े पहले निकाल करके जाइए और उसके बाद बच्चों को क्विक बात देनी है, चाहे आप जैसे भी नहला रही हैं ध्यान रखिएगा क्विक बात देनी है आपको, ज़्यादा देर तक पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट तक बच्चे को बैठा के नहीं नहलाना है, ठीक है। और जिस बाथरूम में आप नहलाएं कोशिश करें जिस जगह पे भी नहलाएं वह जो एरिया है वो बिल्कुल कवर हो, मतलब उसमें जल्दी से हवा ना घुस पाए, इस बात का ध्यान रखिएगा। बाथरूम में भी नहलाते हैं तो बाथरूम का डोर बंद करके नहलाइए, ठीक है। अब बात करते हैं पानी कैसा लेना है। तो वाटर आपको कैसा लेना है, ना ही आपको ज़्यादा ठंडा पानी लेना है, ना ही ज़्यादा आपको गर्म पानी लेना है। ऐसा भी नहीं है कि आज बहुत ठंडी है तो बिल्कुल खौलते हुए पानी से, मतलब बिल्कुल गर्म गर्म पानी से नहलाना है, ऐसा नहीं करना है दोस्तों। आपको पानी का जो टेम्परेचर है ना नॉर्मल रखना है, गुनगुना रखना है, क्योंकि ज़्यादा गर्म पानी अगर आप बच्चे की स्किन पे डालेंगे ना, आपका बेबी अगर छोटा है तो उसकी स्किन जो है डैमेज हो सकती है। प्लीज़ मदर्स आप इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आपको बच्चे को ज़्यादा हीटेड पानी से नहीं नहलाना है, ठीक है। इससे आपके बच्चे की स्किन जो है वो ड्राई हो सकती है और वो स्किन, बच्चे की स्किन जो है ना फट भी सकती है, उसमें क्रैक भी आ सकते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हो गई आपको किस पानी से बच्चों को नहलाना है। अब बात आती है कि बच्चों को नहलाने के बाद कौन से दो, दो इंपॉर्टेंट काम है जो कि आपको करने हैं। देखिए मदर्स, अगर आपका बेबी अभी जस्ट बॉर्न हुआ है, मतलब हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन हुए हैं, तो आप बच्चे की नाभि में अभी oil नहीं डालेंगे बिकॉज उनकी जो कॉर्ड होती है वो लगी होती है। अगर आपके बच्चे की जो कॉर्ड है वो हट चुकी है तो आप बच्चे की नाभि में जो है एक से दो ड्रॉप जो है मस्टर्ड oil के डालिए, ज़रूर डालिए। इससे आपके बच्चे की नाभि जो है वो ठीक भी जल्दी हो जाती है और साथ ही साथ में आपके बच्चे की पूरी बॉडी जो है वो मॉइस्चराइज रहती है, ठीक है। लेकिन अगर आपका बच्चा डेढ़ महीने का हो गया, दो महीने का हो गया, तो आप जो भी बच्चे के लिए oil यूज़ कर रही हैं वो आप यूज़ कर सकती हैं। बच्चा छोटा है तो कंपलसरी है कि मस्टर्ड oil ही यूज़ करें, ठीक है। इसके बाद फर्स्ट थिंग तो ये हो गई कि आपको बच्चे के नाभि पर जो है oil एक से दो ड्रॉप जरूर लगानी है पर डे। इससे आपके बच्चे की क्या होती है, लिप्स वगैरह भी नहीं फटती हैं। ये बहुत अच्छी चीज़ है, इसको ज़रूर लगाइएगा, आप भी अपने ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। सेकेंड चीज़ कि बच्चे के हेड के ऊपर जो एरिया होता है वो बहुत सॉफ्ट होता है, वहाँ पर आप कभी भी प्रेशर से हाथ बिल्कुल भी नहीं दबाएंगे, ठीक है ना। आपको उस एरिया पे बच्चे की, जैसा मैंने कहा छोटा है तो मस्टर्ड oil यूज़ करना है, बड़ा है तो आप जो भी oil यूज़ कर रही हैं वो यूज़ कर सकती हैं। तो उस जो सॉफ्ट एरिया है हेड के ऊपर बच्चे के, उस जगह पे आपको जो है ना थोड़ा सा oil लेकर के बच्चे को उस एरिया पे लगाना है। बहुत हल्के हाथों से लगाइएगा, ज़्यादा प्रेशर मत दीजिएगा।
इससे आपके बच्चे को जो है नुकसान पहुंच सकता है। अगर मतलब ज़्यादा टाइटली करती है तो बिल्कुल हल्के हाथों से लगाइए उस जगह पे, एरिया पे जो सॉफ्ट एरिया है उस जगह पे oil लगाइए। इससे आपके बच्चे को जो है ना, जो हेड है उसको जो है हार्ड होने में काफ़ी हेल्प मिलती है, वो जल्दी जल्दी भर जाता है, क्योंकि वो एरिया जो है काफ़ी सॉफ्ट होता है, अंदर से खाली होता है। तो इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा कि आपको 2 जगह पे बच्चों को नहलाने के बाद में oil ज़रूर लगाना है। दस, आपको ये बात पता थी कि नहीं पता थी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर नहीं पता था तो भी बताइए, पता है तो भी बताइएगा, और आप ऐसा करती हैं कि नहीं ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा। और हाँ, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा अदर पेरेंट्स के साथ में, क्योंकि जो हमारी न्यू मदर्स हैं उन्हें भी सारी सारी बातें पता चल सके, वह भी अपने बच्चों की जो है अच्छे से केयरिंग कर सकें। और हाँ, अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा इसी तरीके के और यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.